उत्तर प्रदेश के हालात सुधारने के लिए दिन प्रतिदिन कोशिश की जा रही है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा, पर उसके बावजूद भी कल प्रियंका वाड्रा ट्वीट कर कर ये बोलती हैं कि चाहे मुझे इन बातों के लिए जेल के पीछे डाल दो, पर ये सच्चाई है कि उत्तर प्रदेश में हाहाकार मचा हुआ है, काफ़ी सारे लोगों की हालात खराब है। क्यों इस तरीके से भ्रम फैलाने की कोशिश कर रही हैं प्रियंका वाड्रा?
देखिए, प्रियंका वाड्रा और जो Congress एंड कंपनी है, उसका काम ही पूरे भारतवर्ष में भ्रम फैलाना है। उन्होंने किया क्या है? और ये छप्पन साल उन्होंने हिंदुस्तान पर राज किया है, उसमें उन्होंने क्या काम किया है सिवाय भ्रम फैलाने के अलावा? जवाहरलाल नेहरू से लेके ये आपके राजीव गांधी तक और मनमोहन सिंह तो बिल्कुल मौनी बाबा बने हुए थे। तो ये जो भ्रम की जो राजनीति है उत्तर प्रदेश में नहीं चलेगी, और उत्तर प्रदेश में अगर कोई भ्रम फैलाएगा तो वो सलाखों के पीछे जाएगा। ये बाबा ने आदेश दिया हुआ है कि जो झूठा भ्रम फैलाएगा उसे हम बख्शेंगे नहीं। रही बात उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में इस समय हालात कंट्रोल में है। दिल्ली और उत्तर प्रदेश की एक जैसी स्थिति थी अभी दस दिन पहले, लेकिन yogi adityanath ने उत्तर प्रदेश को जो है कवर कर लिया है, कंट्रोल में कर लिया है। दिल्ली की हालत बहुत बुरी है आज, आप सब जानते हैं, पूरा मीडिया जानता है। रही बात प्रियंका गांधी की, तो प्रियंका गांधी तो प्रोपेगेंडा करती हैं, ड्रामा करती हैं, कभी गंगा जी में नहाएंगी, कभी जमुना जी में नहाएंगी, कभी वहाँ पे चाय Assam में जाके चाय की पत्तियाँ तोड़ेंगी। तो वो केवल नाटक करती हैं, ड्रामा करती हैं, एडवर्टाइजमेंट करती हैं अपनी फैमिली का, Congress एंड फैमिली।
सर, यहाँ पर प्रियंका वाड्रा की तरफ से जिस तरीके से चीज़ें की जा रही हैं, आखिरकार क्यों इस तरीके की चीज़ें करना चाहती हैं प्रियंका वाड्रा के ऑक्सीजन को लेकर, जब उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने अभी yogi adityanath ने कई सारे प्लांट लगवाए हैं और कुछ दिन पहले ही चार प्लांट लगवाए थे और उसके बाद और भी प्लांट लगाए जा रहे हैं, लगातार कोशिश की जा रही है, पर फिर भी इस तरीके से जिस टाइम पे एक दूसरे के ऊपर राजनीति नहीं करनी चाहिए और एक दूसरे का मिलकर साथ देना चाहिए, फिर राजनीति क्यों कर रहा है ये विपक्ष?
देखिए, उनका मतलब है कि किसी न किसी तरह से वो मीडिया में बने रहें ना। मीडिया क्यों जाएगा उनके पास? ये ऊल जलूल बयान देंगे, उल्टे सीधे स्टेटमेंट देंगे तो मीडिया उन्हें कवर करता है। एक मीडिया है जो उनका खास मीडिया है, जो देशभक्त मीडिया है वो उनकी तरफ नहीं देखता, लेकिन जो उनका खास मीडिया है वो उन्हें कवर करता है। तो कुछ ना कुछ तो बोलने के लिए चाहिए ना उन्हें, भले ही झूठ का प्रचार सही। तो वो केवल झूठ का प्रचार कर रही हैं। और उत्तर प्रदेश की जो हालात है इसका कोविड का, वो पूरी तरह से कंट्रोल में है। पांच प्लांट लगाए गए हैं ऑक्सीजन के, जो बाबा ने निर्देश दिए थे डीआरडीओ से मिलके, और अभी चार टैंकर बोकारो से कल सुबह ही वहाँ पहुँचे हैं, तो ऑक्सीजन की कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा, बाबा ने सख्त निर्देश दिया है, अगर ऑक्सीजन कहीं ख़राब होती है तो देशद्रोह का मामला दर्ज होगा, जेल के पीछे जाएगा।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने तो ये भी कहा था कि जो टैंकर्स ऑक्सीजन के आएंगे उनके ऊपर जीपीएस लगाया जाए, पता चलना चाहिए कि टैंकर कहाँ पर हैं। पर उसके बावजूद भी अखिलेश यादव जिस तरीके की राजनीति कर रहे हैं, अखिलेश यादव ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में ऑक्सीजन की कमी है और वो तंज कसते हैं इस तरीके से कि वो झूठ भी बोल रहा था, तो इस तरीके से मतलब ये क्यों इस तरीके से तंज क्यों कस रहे हैं फिर अखिलेश यादव?
देखिए, अखिलेश यादव का काम क्या है, वो टोंटी तो अपने निकाल के ले जाते हैं बंगले में से, टाइल्स उखाड़ के ले जाते हैं बंगले में से, और अभी पीछे जो पत्रकार उन्होंने सम्मेलन किया था अपना कार्यकर्ता सम्मेलन, वहाँ पत्रकारों को दौड़ा दौड़ा के मारा गया था। आप सबने देखा है वीडियो में, टीवी में, न्यूज़ चैनल्स में, तो उनकी कोई बात नहीं है। वो तो सीधे कहते हैं हम भाजपा की वैक्सीन नहीं लगवाएंगे, हम सत्ता में आएंगे तो हमारी अपनी वैक्सीन होगी, जैसे कि उनके गांव में वैक्सीन बनेगी। मुलायम सिंह ने वहाँ संयंत्र लगा रखा है वैक्सीन, कोविड वैक्सीन का, कि यहाँ बनेगी तब हम लगवाएंगे। Samajwadi party Yadav and company है। आज तक बताइए आप समाजवादी पार्टी में कौन सा यादव के अलावा अध्यक्ष बनाया है, राष्ट्रीय अध्यक्ष कोई बना है? केवल bhartiya janta party जनमानस की पार्टी है, उसमें एक छोटा सा कार्यकर्ता ऊपर तक पहुंचता है और कोई ऐसी पार्टी नहीं है।
अच्छा सर, अभी आपने वैक्सीनेशन को लेकर बात कही, वैक्सीनेशन को लेकर शुरुआत से Congress की तरफ से उठाए तमाम तरीके की चीज़ें कही जा रही थी, अखिलेश यादव की तरफ से भी तमाम तरीके की चीज़ें कही जा रही थी। पहले ये लोग कह रहे थे कि ये वैक्सीन ठीक नहीं है, अखिलेश यादव ने ये कह दिया था कि ये भाजपा की वैक्सीन है, बट अब यही विपक्ष जो प्राइस है उसको लेकर हाहाकार मचा रहा है।
देखिए, प्राइस को लेके जो हाहाकार मच रहा है, तो हमारी सरकार ये कह रही है, bhartiya janta party की सरकार, कि जो प्राइस को लेके जो विपक्ष हंगामा कर रहा है तो उसे हम कम कर लेंगे अगर ज़्यादा लग रहा है उन्हें। तो अब ये देखिए ना कि दो वैक्सीन हमारी इंडियन है, हमारी अपनी खुद की बनाई हुई, कितना बड़ा अचीवमेंट है। कितने देशों ने वैक्सीन बनाई है आप सोचो ना, कितने 170 या एक सौ, दो सौ अस्सी के करीब कंट्रीज़ हैं, कितने देशों ने बनाई है। केवल हिंदुस्तान ऐसा है जिसने दो वैक्सीन बनाई है और जिसका जो एक्यूरेसी रेट है वो 99% है। कोई मॉर्चुरी नहीं, कहीं मौत हुई किसी वैक्सीन से लेके। जो भी मीडिया ने फैलाया, जो दोगला मीडिया है, वो व्यक्ति डेथ हुई है जो बीमार था, जैसे हार्ट अटैक हुआ है ना, उसे वैक्सीन का दे दिया गया। तो ये तो बहुत बड़ा अचीवमेंट है। देखिए अब मोदी जी ने क्या क्या काम किया है। राम मंदिर बन रहा है, कोविड का संकट पूरी तरह से कंट्रोल था 2020 में, अभी भी कंट्रोल होगा। ऑक्सीजन की किल्लत कुछ हद तक समाप्त हो गई है और आने वाले टाइम में बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। वैक्सीन हमने दो अपनी खुद बनाई है, खुद की बनाई हुई है ना। और ये जो, जो विपक्ष है वो केवल और केवल जनता में भ्रम फैलाता है। जैसे अभी केजरीवाल, ये जो छतरपुर में जो अभी 500 बेड का जो हॉस्पिटल बनाया गया है, सरदार पटेल कोविड हॉस्पिटल, उसका श्रेय लेने के लिए महाराज कल पहुंच जाते हैं वहां पर। तो ये अच्छी बात नहीं है। पहले ये कह रहे थे हम 8 दिन में बना देंगे, लेकिन इन पर नहीं बना। तब हमारे स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन जी और यहाँ के जो क्षेत्र के जो एमपी हैं रमेश बिधूड़ी जी, उन्होंने अपना प्रयास किया और आज वो, जो हॉस्पिटल है वो कल स्टार्ट हो गया है। लेकिन कल वो वहाँ पहुँच गए मौका मुआयना करना, जबकि वो आइसोलेशन में थे 15 दिन के, 8 दिन में कैसे उनका आइसोलेशन पूरा हो गया।
अच्छा, आप सर मुझे ये बताइए कि आप भी उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, आपको पता है कि किस तरीके की व्यवस्था है उत्तर प्रदेश में, तो आपको क्या लगता है कि जो भी जिस तरीके की राजनीति विपक्षी तरफ से की जा रही है वो कितनी ज़्यादा सही है और कितनी, क्या उस पर भरोसा करना जिस तरीके से वो लोगों में भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे फिर वो अखिलेश यादव हो, प्रियंका वाड्रा हो या फिर सारा विपक्ष हो, क्या कहना चाहोगे सारे विपक्ष के लिए, क्योंकि आप भी एक उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हो, उत्तर प्रदेश से?
जी जी, मैं संभल से बिलोंग करता हूँ और ये जो विपक्ष जो है अखिलेश यादव और ये आपकी प्रियंका गांधी, ये तो पहले एक ही थे ना 2019 में, Congress अखिलेश की साइकिल पर बैठी हुई थी, अखिलेश का बंटाधार कर दिया। तो इनका केवल काम प्रोपागेंडा फैलाना है, जनता में भ्रामक प्रचार करना है, लेकिन आज की जनता जागरूक है, वो जानती है कि हमारा हित केवल bhartiya janta party के साथ है और उसने जितने कार्य किए हैं सब जनहित में किए हैं, उसका अपना किसी का स्वार्थ नहीं है। अब बाबा yogi adityanath खुद पॉजिटिव हैं, लेकिन पूरा काम कर रहे हैं वो, वो तो आइसोलेट नहीं हुए, कमरे में जाके बंद नहीं हुए, सारा काम कर रहे हैं वो। तो ये केवल भ्रम फैला रहे हैं और कुछ नहीं है।
तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को और स्टेट्स के मुख्यमंत्रियों से कंपेयर किया जाए तो क्या कहोगे?
अरे वो तो सोना है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ऐसा कोई नहीं है। मैं ये bhartiya janta party की भी सरकार है, लेकिन जैसा काम उत्तर प्रदेश में चल रहा है वैसा किसी राज्य में नहीं चल रहा है।
तो यहाँ पे हमारे साथ दिल्ली से भी मौजूद हैं, क्या नाम है सर?
आदर्श सिंह।
आदर्श सिंह, मुझे ये बताइए सर जी कि आप जिस तरीके से दिल्ली में हो और उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं विपक्ष की तरफ से, तो आपको क्या लगता है कि कौन सी सरकार ज़्यादा बेहतर है? आप दिल्ली में रहते हो या उत्तर प्रदेश में रहते हैं, तो आपको क्या लगता है कि कहाँ की व्यवस्था ज़्यादा बेटर है, दिल्ली और उत्तर प्रदेश?
नहीं, बेशक मैं दिल्ली में रहता हूँ, लेकिन जो मेरे पिछले एक्सपीरियंस हैं मैं उनके बेसिस पे कहूँगा मैडम कि दिल्ली के लोगों ने तो केजरीवाल को चुनकर बहुत बड़ी गलती की। फ्री बिजली, फ्री पानी, इसके चक्कर में मतलब अपराध हो गया। यह एक अपराध है। और योगी जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उनके बारे में क्या कहूँ, मैं उनका बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ। योगी जी की अभी आप देखो, प्रधानमंत्री जी ने करीब 500 के आसपास शायद प्लांट स्टार्ट करने की बात कही थी, बात कही थी और अभी आपका काम शुरू हो गया है उत्तर प्रदेश में। लेकिन आप देखो, एक तरफ योगी जी हैं, एक तरफ मैं केजरीवाल जी की बात कहूँ। अभी ये हाल की बात है, दिल्ली हाई कोर्ट ने केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार को भी डांट लगाई कोविड मैनेजमेंट को लेकर के, और एक तरफ डांट लगाई है, दूसरी तरफ आप देखो ये कितनी गंदी राजनीति है कि उस दिल्ली हाई कोर्ट के जज को शांत करने के लिए अब 100 बेड उनके दिल्ली हाई कोर्ट के जजेस के लिए, उनके फैमिली के लिए 5 स्टार अशोका होटल में आप रिजर्व करने का आप ऑर्डर दे रहे हो। ये कितनी बड़ी मतलब कि दोहरी राजनीति है ये।
अच्छा, इस पर क्या कहना चाहोगे सर, जिस तरीके से दिल्ली सरकार का फेलियर निकलकर सामने आ रहा है, पर उसके बावजूद भी विपक्ष और सवाल करता है तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को लेकर लेकर ही करता है, क्या केजरीवाल दिखाई नहीं देते इन लोगों को और या फिर दिल्ली की जनता दिखाई नहीं देती?
नहीं, बिल्कुल दिखाई देते हैं, लेकिन एक तरफ के, लेकिन केजरीवाल जी की जो पेड मीडिया है, जितने वो एडवर्टीजमेंट करते हैं, अगर सही बात कहूँ कि जितना उन्होंने एडवर्टीजमेंट में खर्च किया उसका 50% भी अगर वो खर्च करते, पिछले छः महीने से कोरोना काफ़ी हद तक कंट्रोल में था, इस छः महीने में अगर उन्होंने वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर वाले हॉस्पिटल बनाए होते तो आज दिल्ली के लोग को ये दुर्दशा नहीं होती।
मेरे पास डेली व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे हैं, रेमडेसिविर नहीं मिल रहा है उन्हें, ऑक्सीजन प्लांट, ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिल पा रहा है। और तो और ऑक्सीजन सिलेंडर की बात हट हटा दूं मैं, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर वो भी नहीं मिल पा रहा है, उसके लिए भी मेरे पास मैसेज आ रहे हैं और मैं सबको मतलब कि हेल्प प्रोवाइड कर रहा हूँ। वैसे जितना मेरे स्तर पर हो सकता है, मैं तो एक आम नागरिक हूँ।
धन्यवाद।